एक भी कंफ्यूजन नहीं होने दूंगा और बहादुर कहानी का सारांश इन चार ट्रिक के माध्यम से समझा दूंगा। ये चारों ट्रिक क्या हैं अभी इस पर चर्चा करेंगे और हम आपको बताएंगे बहादुर कहानी का सारांश, और आप board exam में लिख कर आएंगे, मिलेंगे आपको पूरे पाँच अंक। जी हाँ, ये ये जो चार यहाँ पर जो है चीज़ें लिखी गई हैं, अगर आप इसको समझ लेते हैं तो बहादुर कहानी का पूरा सारांश खत्म हो जाएगा, इन चार बातों में ही ख़त्म हो जाएगा। पहली बात अमरकांत, दूसरी बात लड़का, तीसरी बात निर्मला, चौथी बात कठोर। तो ये क्या है भैया? सबसे पहली बात करेंगे कि अमरकांत इस कहानी के लेखक हैं। बहादुर नाम के लड़के पर यह कहानी पूरी आधारित है, जो कि एक बहुत गरीब और मध्यम वर्गीय परिवार का लड़का है। निर्मला एक मतलब कि व्यक्ति की पत्नी है, वो अपने रिश्तेदार के यहाँ जाती हैं तो वहाँ का शानो शौकत और वहाँ के नौच-, नौकर चाकर को देखकर उनके मन में भी एक नौकर रखने की इच्छा जाग उठती है। तो निर्मला भी जो है एक घर से भागे हुए लड़के बहादुर को अपने घर पर नौकर रख लेती है। शुरुआत में बहादुर के प्रति निर्मला और उसके परिवार वालों का बहुत अच्छा खासा व्यवहार था, लेकिन धीरे धीरे दो जो है वो बहादुर को जो है मारने पीटने लगती हैं और इससे बहादुर एक दिन घर उनका छोड़कर भाग जाता है, उनका घर मतलब कि छोड़ देता है, और ये कठोर व्यवहार के अंतर्गत आ जाएगा और इसी पर पूरी कहानी आपकी समाप्त हो जाती है। अमरकांत से स्टार्ट करेंगे, लड़के के बारे में बताएंगे, निर्मला कहीं रिश्तेदारी में जाती है वहाँ शानो शौकत के बारे में बताएंगे, फिर निर्मला का शुरुआत में नरम व्यवहार और बाद में कठोर व्यवहार बता दीजिए, कहानी पूरी समाप्त हो जाती है। तो चलिए अब आपको कहानी स्टार्ट करके दिखाते हैं। ठीक, देखिए क्या लिखा है। अमरकांत जी द्वारा लिखी कहानी बहादुर एक मध्यम वर्गीय परिवार में नौकर के साथ परिवारजनों द्वारा किए गए अत्यधिक कटु व्यवहार की कहानी है। मैंने यही तो आपको बताया कि अमरकांत जी द्वारा लिखी कहानी बहादुर एक मध्यम परिवार, मध्यम वर्गीय परिवार में नौकर के साथ परिवारजनों द्वारा किए गए अत्यधिक कटु व्यवहार की कहानी है। लेखक ने स्वयं को कहानी का पात्र बताते हुए, लेखक स्वयं कहानी को अपना पात्र बताते हैं, मतलब कि वो बहादुर की जगह पे स्वयं को रखते हैं, कहानी की आत्मकथात्मक रूप में रचना की है। मतलब ये कहानी आत्मकथात्मक रूप में है। फिर से यहाँ तक सुन लीजिए और समझ लीजिए, फिर लिखिएगा। अमरकांत जी द्वारा लिखी बहादुर एक मध्यम वर्गीय परिवार में नौकर के साथ परिवार द्वारा जनों द्वारा जो है किए गए अत्यधिक कटु व्यवहार की कहानी है। लेखक ने स्वयं को कहानी का पात्र बताते हुए कहानी की आत्मकथात्मक रूप में रचना की है। अच्छा, इसके बाद हम यहाँ पर देखते हैं, मेन कहानी तो यहाँ से स्टार्ट होती है कि अपने से संपन्न रिश्तेदारों के घर, अपने से संपन्न रिश्तेदारों के घर नौकर द्वारा जुटाई सुविधा एवं शानो सा, शान को देखकर लेखक की पत्नी निर्मला स्वयं भी एक नौकर रखना चाहती थी।
ये ध्यान दीजिए, बहादुर नेपाल का बारह तेरह साल का लड़का है जो अपने माँ के दुर्व्यवहार से तंग आकर घर छोड़कर शहर चला आता है और निर्मला के परिवार में नौकर रख लिया जाता है। वही तो मैं बोल रहा हूँ, जो अभी मैंने बताया वैसे ही तो चल रहा है। निर्मला और उसका परिवार बहादुर के प्रति पहले तो अच्छा व्यवहार करते हैं, परंतु धीरे धीरे कठोरता बरतने लगते हैं। वह घर का सारा कार्य करता है, इसके बावजूद उसके साथ गाली गलौज से मारपीट तक नौबत आ जाती है। झूठी चोरी का इल्ज़ाम लगाकर उसे अपमानित किया जाता है। देखिए, शुरुआत में बहुत अच्छा व्यवहार किया इन लोगों ने, बाद में जो है इनका व्यवहार उसके प्रति कठोर होता गया और पीटा जाता है। अंत भाई इतना दुख कौन सहेगा? आपको ही अगर इतना मारा पीटा जाएगा तो आप सहोगे नहीं, बिल्कुल घर छोड़कर भाग जाओगे। वो अपना घर छोड़कर शहर गया था और शहर जहाँ नौकर रखा गया वहीं वहाँ पर भी वही हालत, वो उसको भी छोड़कर भागेगा। तो लिखा है अंततः बहादुर घर छोड़कर चला जाता है। अब परिवार के सभी सदस्य उस, उसे ढूंढते हैं क्योंकि उसके कारण सब आराम के आदी हो चुके थे। बहादुर की उपयोगिता देखकर अब सभी अपना घरेलू कार्य करने से घबराते हैं। बहादुर के घर छोड़कर जाने से वे सभी पछता मतलब पश्चाताप करते हैं और अच्छा व्यवहार करने की सोचते हैं। तो ये यहाँ पर देखिए, जब चले जाएंगे तभी तो पछतावा होता है, रहते समय अगर आप किसी का ध्यान रख लीजिए तो काहे पछतावा होगा। थोड़ा सा और है, इसको भी आप यहाँ पर देख लीजिए। तो यहाँ पर लिखा है कि परंतु अब पछताए होत क्या, वो तो चला गया जब चिड़िया चुग गई खेत। बहादुर में सहनशीलता और स्वाभिमान की भावना कूट कूट कर भरी हुई है और उसके इसी चरित्र के कारण यह कहानी हमें प्रिय है। ऐसे और वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।